हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आप देख रहे होंगे our approach towards consumer protection and risk management. ये किसकी तरफ से कहा गया? Coin DCX की तरफ से। तो Coin DCX ने देखिए अपनी तरफ से जो हम एक डिमांड कर रहे थे, आप अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व दिखाइए, तो Coin DCX ने अपनी तरफ से ये एक ये स्टेटमेंट जारी किया है। उन्होंने कहा all customer assets are held one is to one, this means that customer can access their fund at any time. अब ये तो ये कह रहे हैं कि भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका जितना है उसका वन is to one के रेशियो में हमारे पास पूरा फंड है, आप किसी भी टाइम अपना फंड निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन विड्रॉ तो अटके पड़े हैं लोगों के, तो इस बात में कितनी दम है वो आप लोग खुद समझदार हैं, देख सकते हैं। दूसरा ये ये भी कह रहे हैं we do not have any native token, यानी ये कोई भी इनका कोई टोकन नहीं है Coin DCX का। जैसे कुकॉइन का था के सी एस, के सी, के सी एस और crypto डॉट कॉम था cro, तो इसी तरीके से ftx का एफ टी टी था, तो इस तरह से इनका कोई भी टोकन नहीं है। दूसरा, risk management is an integral part of Coin D C X, यानी कुल मिला के इन्होंने काफ़ी अच्छा है कि ये अपनी तरफ से तो दिया है, बाकी आप पढ़ लीजिएगा, मैंने आपको जो है बता दिया है। जो इनका मेन वो है कि इन्होंने एक जो कहना चाहिए, जैसे binance ने दिया कि इतने बीटीसी हैं उसके पास, इतने इथेरियम हैं, इतना बीएनबी है, इतना बीयूएसडी है, तो इस तरीके से इन्होंने नहीं दिया है कोई भी रिजर्व का डाटा कि हमारे पास कितना बीटीसी है, कितना यूएसडी है या यूएसडीटी है, इस तरीके से, या कितना इथेरियम है रिजर्व में, वो इन्होंने कोई भी डिटेल नहीं दी है। इन्होंने केवल जो कहा है वो ये कहा है assets are held one is to one, यानी एक के बदले में एक आपका रिजर्व हमारे पास है, तो हमारे पास कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा एक सुमित ने एक जो सीईओ है उन्होंने वो एक वो भी बोला है कि हमारे पास जो है अगले 50 महीने तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर फंड मार्केट का जीरो भी हो जाता है तो, यानी कि मार्केट कैप, अगर इंडिया में मार्केट कैप जो है, अगर इनका फंड जीरो भी हो जाता है तो भी हम Coin DCX को 50 महीने तक इजीली रन कर सकते हैं। अब भाई देखिए, बड़ी बड़ी बातें तो बहुत हैं, इस हिसाब से तो बहुत अच्छा दिखता है जो इन्होंने कहा है, लेकिन जो कंज्यूमर की प्रॉब्लम है वो तो वही है कि उसका फंड विड्रॉ नहीं हो रहा है। जब फंड विड्रॉ नहीं हो रहा है, किसी का हो रहा है किसी का नहीं हो रहा है, तो भाई देखो जिसका हो रहा है उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिसका नहीं हो रहा है उसके सामने तो प्रॉब्लम वही है। फिर आपकी बातें ऐसे लगता है कि भाई बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन यहाँ पर इनको एक चीज़ ये क्लियर करनी चाहिए थी कि भाई आप हमें अपना पूरा डिटेल वो भी बताइए कि आप पास कितना बीटीसी रिजर्व में है, कितना इथेरियम है, कितना यूएसडीटी आपके पास रिजर्व में है, कितना बीयूएसडी रिजर्व में है, कितना बीएनबी रिजर्व में है, या कितना और कोई cryptocurrency रिजर्व में है। आप वो चीज़ भी अपनी डिस्क्लोज कीजिए, तो वो इन्होंने कहीं भी इस तरीके से डिस्क्लोज नहीं की है। चलिए एक चीज़ और दिखाता हूँ इसमें।
अच्छा, यहाँ पर आप एक ये देख रहे होंगे,
कंपनी का रनवे कितना है,
रनवे कितना है?
ये मैंने कासिफ भाई का वीडियो है, एक इंटरव्यू लिया है सीईओ के साथ, यानी कि सुमित के साथ।
अगर आप हमारा रनवे देखोगे ना, जितना हमारा, अगर मार्केट ऐसा भी चलता रहा, और मैं तो बोलता हूँ अगर मार्केट में वॉल्यूम ज़ीरो भी हो गया, राइट, मैं तो पाँच साल का बोलता हूँ, बट अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो हज़ार करोड़ रुपए, अगर आप दस करोड़ रुपए करोगे तो सौ महीने का आपका रनवे आता है।
तो आप ये वाला वीडियो आप मेरा जो है टेलीग्राम पर आप पूरा देख सकते हैं, मैंने वहाँ पर इसको शेयर किया हुआ है, आप इजीली वहाँ पर इसको पूरा सुन सकते हैं।
बट रनवे आपका लीनियर नहीं होता, ऐसा नहीं होता कि हर महीने उतना ही खर्चा होगा, कभी ज़्यादा होता है
और वहाँ सुमित ने यही कहा है कि जो है हम इजीली 50 महीने तक इसको चला सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम।
कभी कम होता है। तो कंजर्वेटिव लेके भी हम पचास महीने मान के चलते हैं, जो कि चार साल हो गया आराम से, साढ़े चार पाँच साल हो गया।
तो देखिए साहब, अब ये देखिए यहाँ पर लिखा भी है रनवे रनवे ऑफ 50 मंथ्स। तो आप पूरा वीडियो जो है आप मेरे टेलीग्राम पर देख सकते हैं, सॉरी ट्विटर पर, मैंने इसको ट्विटर पर शेयर किया हुआ है, आप ट्विटर पर जाके पूरा सुन लीजिए क्या है कैसे है।
तो अगर आप टेक्निकल टर्म्स में।
और ट्विटर का लिंक मेरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ज्वाइन कीजिए। और सुमित ने क्या बोला है आप खुद सुन लीजिए पूरा का पूरा। Coin DCX पर देखिए एक लिस्टिंग और हो रही है, और वो लिस्टिंग है ये देखिए आप, L I T tonight the token L I T, यानी लाइट एंट्री, ये एक तरह से लाइट एंट्री नाम है पूरा, और शॉर्ट में इसको एल I T लिखा हुआ है। तो ये एक तरह से Coin DCX पर इसकी लिस्टिंग हो रही है। हम आ गए MEXC global, यहाँ पर भी एक न्यू, न्यू लिस्टिंग है, देखिए आप, ए आर जी एड पेयर है इसका यू एस डी टी में, और ये आपकी जो है 17 नवंबर को एक तरह से 11 बजे ये लिस्ट हो चुका है। 17 नवंबर तो आज ही है आपका यूटीसी, तो आप इसको एक बार देख सकते हैं। यहाँ पर भी एक लिस्टिंग है, और देखते हैं कोई और भी लिस्टिंग है क्या, एक और न्यू यहाँ पर लिस्टिंग है, देखिए हाँ, के एम ओ एन, ये यू एस डी टी पेयर में आपका जो है लिस्टिंग हो रही है। ये 18 तारीख को जो है आपको लाइव हो जाएगी। तो दो लिस्टिंग एक तरह से आप देखिए MEXC global पर, आ, एक और ये है जो रेडी है एक तरह से P R M X U S D, ये एक तरह से ट्रेडिंग के लिए ये भी अवेलेबल है, आप देख सकते हैं इसको। तो ये तीन लिस्टिंग जो है, आ, शायद एक और है, हाँ एक और है ये Prema P R E M A, ये ये भी यू एस डी पेयर में आपको अवेलेबल होगा। तो आप ये देख सकते हैं इसमें जो है तीन चार लिस्टिंगें कंटिन्यू हैं। लेकिन मेन चीज़ वही है कि देखिए सारी चीज़ें खरीदने वाली नहीं होती। मैं आपको बहुत चीज़ क्लियर बोलूँ, आप पहले तो अच्छी तरह रिसर्च कीजिए। देखिए एक्सचेंज का काम है लिस्ट करना, मेरा काम है आपको लिस्टिंग से पहले बताना कि कौन सी लिस्टिंग कहाँ पर हो रही है। बाकी ख़रीदना ना ख़रीदना वो आपकी मर्जी है। आप एक बार अच्छी तरीके से रिसर्च कीजिए, उसके बाद उसके बारे में जो आपको सोचना है वो डिसीजन आपका होगा, तो आप सोच सकते हैं। तो तीन चार लिस्टिंग्स देखिए MEXC global पे हैं और एक Coin DCX पर मैंने बताया। हम आ गए gemini पर। ये जो है कल से इसके बारे में काफ़ी बवाल मचा हुआ है, विड्रॉ होल्ड कर दिया है, विड्रॉ रोक दिया है। लेकिन देखिए इनका एक ट्वीट आया है, Gemini exchange fully backed online all customer fund Held on the Gemini exchange are held one is to one and available for withdrawal at any time. तो इनकी तरफ से भी ये कन्फर्मेशन हो गया है कि भाई आप अपना फंड किसी भी टाइम कभी भी निकाल सकते हो, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो था वो ख़त्म। तो देखिए साहब, अब इनकी तरफ से अनाउंसमेंट हो गया है, बाकी क्या सही है क्या गलत है ये तो देखिए साहब जो लोग इसको यूज करते हैं, बाय the way मैं आपको क्लियर बताऊँ कि मैं इसको यूज नहीं करता हूँ, तो इसलिए मुझे इसके बारे में नहीं पता है कि वाकई में फंड विड्रॉ हो रहा है नहीं हो रहा है। लेकिन जो लोग अगर gemini को यूज करते हैं तो एक बार आप देखिएगा क्या है क्या नहीं है। लेकिन यह है कि हाँ, इन्होंने बोला है कि हमारी तरफ से जो है कोई दिक्कत नहीं है, आप कभी भी अपना फंड विड्रॉ कर सकते हो। तो देखिए ये थी अभी तक की कुछ लेटेस्ट न्यूज़ जो अभी मार्केट में चल रही है। बाकी देखिए मार्केट में बहुत कुछ बोरिंग है, सब कुछ बहुत कुछ अच्छा नहीं है, केवल वही अगर देखो तो नेगेटिव न्यूज़ ही मिलती है ज़्यादातर, तो फिर ज़्यादा वीडियो बनाने का भी मन नहीं करता। इसीलिए मैंने कल देखिए वीडियो दो शॉर्ट कर दिए, क्योंकि मुझे कुछ पॉजिटिव मिल नहीं रहा था और मैं नेगेटिव बना बना के वो कहता मैं भी एक तरह से पक गया, तो नेगेटिव नहीं चाहता मैं ज़्यादा बनाना, तो कुछ पॉजिटिव मिले तो अच्छा लगता है बनाने का। तो आप कुछ चीज़ें मेरे ट्विटर पे जाके देख सकते हैं जहां मैंने अपडेट की हैं, तो आप वहां से देख लीजिए। और आप ट्विटर पर ज्वाइन करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर लिंक अवेलेबल है। तो ये तक अभी तक की न्यूज़, बाकी चलो फिर मिलते हैं, नमस्कार।